आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ के बारे में, जो कि यहाँ पे बीएसएफ से इंजीनियर के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कितनी वैकेंसी जारी की गई है, कितना क्वालिफिकेशन होगा तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो इसमें जो है आप नोटिफिकेशन जारी किया गया, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं बीएसएफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसमें जारी किया गया है। और ये जो वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई ग्रुप बी के पदों की वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है, जिसमें कि यहाँ पे बीएसएफ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से वैकेंसी को यहाँ पे जारी किया गया है। और इसमें जो कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जो कि इसमें दिया गया है, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट और वैकेंसी का डिटेल दिया गया है, जिसमें कि नंबर वन में यहाँ पे दिया गया इंस्पेक्टर आर्किटेक्ट के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल एक वैकेंसी है। इसके बाद नंबर सेकेंड में दिया गया है सब इंस्पेक्टर वर्क के लिए, जिसमें कि यहाँ पे टोटल अट्ठारह वैकेंसी है। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया गया junior engineer sub inspector electrical के लिए, जो कि यहाँ पे टोटल इसमें चार वैकेंसी दी गई है। और इसके बाद यहाँ पे बीच में देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी दी गई है, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आप अपने कैटेगरी के अनुसार वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। और जो कैंडिडेट ये सब होंगे उनके लिए यहाँ पे वैकेंसी भी रिजर्व की गई है। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया है पोस्ट वाइज यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया गया, कितना आपके पास क्वालिफिकेशन होगा तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे दिया गया इंस्पेक्टर आर्किटेक्ट के लिए। और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें डिग्री क्वालिफाई होने चाहिए आर्किटेक्चर से किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और आपका यहाँ पे रजिस्टर्ड होना चाहिए आर्किटेक्चर काउंसिल से, तो ये आप इसे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नंबर सेकंड में दिया गया सब इंस्पेक्टर वर्क के लिए, और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें थ्री ईयर डिप्लोमा क्वालिफाई होने चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया गया junior engineer sub inspector electrical के लिए, तो इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें थ्री ईयर डिप्लोमा क्वालिफाई होने चाहिए इलेक्ट्रिकल से, तो भी आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट वाइज एज लिमिट दिया गया है, जो कि यहाँ पे तीनों पोस्ट के लिए सेम ही यहाँ पे एज लिमिट दिया गया, अठारह से तीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसमें जो आपका एज कैलकुलेट करना होगा, जो एप्लीकेशन फॉर्म का लास्ट डेट होगा उसी डेट से आपको अपना एज इसमें कैलकुलेट करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया इसका जो फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट किया जाएगा, जब जो इसका नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट में जारी किया जाएगा, इसके बाद से आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और बीएसएफ के ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर के आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। और अभी जो यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया बीएसएफ से शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया, जैसे यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज में नोटिफिकेशन आएगा इसके बाद फुल डिटेल के साथ नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, जिसमें कि आपको सिलेक्शन प्रोसेस की जानकारी मिलेगी, फॉर्म फिलअप करने के लिए कितना आपको फीस देना होगा, सभी जानकारी आपको मिल जाएगी। और ये जो नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया बीएसएफ का, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं 25 जनवरी 2023 का यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है। अदर जानकारी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, उसका लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप अदर जानकारी के लिए चेक कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।